मितक दांतों की सफाई करने से दां दीले हो जाते हैं तत्य नहीं बल्कि सफाई से दां तता मसुडों पे बीज जमी खंद्री खतम होती है मसुडे स्वस्त रहते हैं और दां जदी नहीं गिरते है मितक दूद के दाटों को गिरना होता है इसलिए उनकी सफाई तता ध्यान जरूरी नहीं तत्य बलकि दूद के दाटों का ध्यान नहीं रखने से आगे आने वाले इस्थाई दाटों में परिशानी तता विसंगतियां हो सकती है मितक टेड़े मेड़े दांतों को सीधा करने का इलाज सिर्फ बाल अवस्तामी संभव है तत्य नहीं टेड़े मेड़े दांतों का इलाज व्यस्कों में भी हो सकता है मितक दंत प्रत्यारोपन से जबडों की हंडी कमजोर हो जाती है तत्य जबकि दंद प्रतारोपन जबुडों की हट्डिकों करने से बचाता है मितक जाधा तूट पेश्ट तता जोर से उर जाधा प्रस करने से दाथ सफेद होते हैं तत्य नहीं बल्कि जाधा गिसने से दाथ पीले पढ़ जाते हैं दातों की सफाई के लिए नीम, अम्रूद तथा आम इत्यादी के दातों का प्रियोग कर सकते हैं ये सुच में जिव रोदक होता है मिथक जादा मीठा खाने से दात में कीला लगता है तथे, मीठा जादा समय तक दात के संपर्क में रहने से दात में कीला लगता है नेकी ज्यादा मीठा खाने से मिथक, दात का दर्द अपने आप खत्म होने पर कोई समस्चा की बात नहीं है तथ्य, दात का दर्द अपने आप खत्म होना या दर्साता है कि संक्रमन दातों की नसो को मार चुका है मिथक, खेनी खाने से दात का दर्थ ठीक हो जाता है तथ, खेनी में उपस्तित रसायन केवल कुछ समय के लिए ही दात के दर्थ को कम करते हैं अपी तू यह मुख के कैंसर इबं विविन निरोगों के जनक है मिथक, मुख के कैंसर की जाच केवल हाई रिस्क वाले मरीजों की होती है तथ, मुख के कैंसर की जाच किसी भी स्टेज में की जा सकती है खाश्त कर शुरुवात में इसकी जाच हो जाने से इलाज में आसानी होती है मिथक युवाओं को मुह के कैंसर का खत्रा कम होता है तथ्य इसी सोच की वज़े से युवावर के लोग तंबाकु आदी का सेवन खूप तेजी से करते हैं हाला कि इस बात में कोई सच्चाई नहीं है या किसी भी उम्र में हो सकती है मिथक शराब पीने से ओरल कैंसर का खत्रा नहीं होता है तथ्य इसके विपरीट मुह में मौझूद बैक्टेरिया अलकोहल को अलडिहाइड में बदलने का काम करता है इसलिए इसका नियमित रूप से सेवन करना खतरनाप माना जाता है मिथक परिवार में किसी को ओरल कैंसर है इसलिए मुझे भी इसका खत्रा अधिक है तथ्य इस बात में दोराए नहीं है कि अगर आपके परिवार में किसी को भी ओरल कैंसर है तो इसकी वज़े से आने वाली पीड़ी में भी इसका विकास हो सकता है मुह का कैंसर ज्यादतर मामलों में आनुवांशिक नहीं होते हैं सबसे ज़्यादा तंबाकू का सेवन इसका कारण होता है मिथा, गर्भवस्था के दौरान ब्रश नहीं करना चाहिए सत्य, गर्भवस्था के दौरान लूं की सफाई नहीं करने से दाज की सतह पर मिथा, गर्भवस्था के दौरान लूं में टूमर होता है सत्य, इस दौरान हर्मोन ब्रश नहीं करने से प्रपोफ हो सकते है उनसे आसानी से खूर बहता है या प्रैंसर नहीं होते और गर्भवस्था के बार अपने आप चले जाते है मिथा, गर्भवस्था में दागों का इलाज महीं कराया जाता है सत्य, सपाई और पिलिंग जैसी प्रप्रिया चौर्टे, पाथवे और छोटे महीं में की जा सकते है यदि मोबे संक्रमर अनुप्चारिक छोड़ दिया जाए तो समय से पहले प्रसंद हो सकता है मिथा, गर्भवस्था के दौरान एकसे सुरक्षित नहीं है सत्य, आपार काली माम्मो में एकसे उच्चत साफदानी के साथ किया जा सकता है जैसे लेड एप्रिन और थाराइट कॉलर पहना तर